Hello everyone, welcome to Relate Chemistry. I hope all of you are doing well. So friend, today we are discuss Fischer Tropsch synthesis. इसे हम लोग fischer Tropsch process भी कहते हैं। इस प्रोसेस में हम लोग दोस्तों कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन का रिएक्शन कराते हैं। इन दोनों गैस को संयुक्त रूप से दोस्तों हम लोग सिन गैस भी कहते हैं या कोल गैस भी कहते हैं। और इसका रिएक्शन हम लोग दोस्तों कैटलिस्ट की उपस्थिति में कराते हैं और इससे हमें हाइड्रोकार्बन्स मिलते हैं दोस्तों वेरियस मॉलिक्यूलर वेट के। और इस प्रोसेस को फ्रेंड डेवलप किया था फिशर एंड ट्रॉप्स ने। ये जर्मन साइंटिस्ट थे और इन्होंने 1923 में इसे डेवलप किया था fischer Tropsch process को, इसलिए इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं fischer Tropsch process. क्लियर है? नाउ यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो fischer Tropsch synthesis या प्रोसेस है ये हेट्रोजीनस रिएक्शन या hetrogeneouscatalysis के अंतर्गत आता है, क्योंकि इसमें जो हम लोग रिएक्टेंट यूज़ करते हैं हाइड्रोजन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड, ये गैसियस फेज में रहते हैं और जो ये हम लोग कैटलिस्ट यूज़ करते हैं वो हमारा सॉलिड फेज में रहते हैं, इसलिए इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं हेट्रोजीनस रिएक्शन या hetrogeneouscatalysis. और इसका केमिकल रिएक्शन देख लेते हैं दोस्तों, तो इसमें हम लोग कार्बन मोनोऑक्साइड लेते हैं और इससे दोगुनी मात्रा से ज़्यादा हम लोग, अ, हाइड्रोजन लेते हैं, या हम लोग कह सकते हैं कि ये जो प्रोसेस है ये हाइड्रोजन के एक्सेस में ये रिएक्शन कंप्लीट होता है। और इसमें कंडीशन रिक्वायर्ड रहता है फ्रेंड कि इसमें टेम्परेचर हमें, अ, 150 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक चाहिए और जो हमें, अ, प्रेशर चाहिए रहता है वो 5 टू 25 एटमॉस्फेरिक प्रेशर चाहिए रहता है दोस्तों। और इसमें हम लोग कैटलिस्ट यूज़ करते हैं। देन ये प्रोडक्ट हमें फॉर्म होता है दोस्तों। इसके साथ साथ हमें वाटर मॉलिक्यूल देखने को मिलता है और यहाँ से हीट भी निकलता है, क्योंकि ये जो रिएक्शन है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है दोस्तों। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं इसमें हम लोग कौन-कौन से कैटलिस्ट यूज़ करते हैं। सो, इसमें हम लोग दोस्तों कोबाल्ट, आयरन एंड निकिल का एज अ कैटलिस्ट हम लोग यूज़ करते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा दोस्तों हम लोग आयरन का यूज़ करते हैं, क्योंकि आयरन जो होता है फ्रेंड ये 250 टाइम चीप होता है as compare to cobalt. And second ये होता है more conversion coal gas to petrol and या फिर gasoline, है ना। तो ये मोर कन्वर्जन होता है, इससे जो कोल गैस हम लोग यूज़ करते हैं जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन, इससे ये ज़्यादा कन्वर्ज करता है पेट्रोल एंड gasoline में, इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं। एंड इसके बाद ये दोस्तों इसका केमिकल रिएक्शन है। जब हम लोग कोबाल्ट का, निकिल का और आयरन का यूज़ करते हैं तो हमें हाइड्रोकार्बन्स देखने को मिलता है दोस्तों। नाउ इसके बाद हम लोग देख लेते हैं दोस्तों इसका mechanism केमिकल रिएक्शन के बेस्ड में।
यहाँ पर देखिए ये इसका mechanism है। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, adsorption of carbon monoxide and splitting. Second step में क्या होता है, adsorption of H two and splitting. And third step में हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन रिएक्ट करके वाटर मॉलिक्यूल बनाते हैं और हीट यहाँ से बाहर निकलता है, क्योंकि ये जो रिएक्शन होता है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। एंड लास्ट स्टेप में हमारा हाइड्रोजन मॉलिक्यूल कार्बन से रिएक्ट करके मेथाइलिन में चेंज होता है और ये रिएक्शन इसी तरीके से कंटिन्यूसली होते रहता है और इस, इस तरीके से हमें एल्केन्स देखने को मिलता है दोस्तों। ये हमारा हाइड्रोकार्बन्स है और साथ ही साथ वाटर एंड हीट भी यहाँ से प्रोड्यूस होता है दोस्तों। ये इस प्रकार से होता है कि जैसे ये है हमारा मेटल सरफेस है ना, जैसे कि हम लोग यहाँ पर आयरन का यूज़ किए हैं तो ये क्या होता है, इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो ये यहाँ इससे बाइंड हो जाता है कार्बन मोनोक्साइड। उसके बाद दोस्तों ये बाइंड हो गया एंड इसके बाद जब हम लोग इसका हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ये मेथाइलिन में ये चेंज हो जाता है। एंड अगेन हम लोग जब कार्बन मोनोक्साइड एंड हाइड्रोजन के साथ इसे रिएक्शन कराते हैं तो ये फिर हमें प्रोपेन या हाइड्रोकार्बन्स ये देता है दोस्तों। ये इस तरीके से ये हाइड्रोकार्बन में चेंज हो जाते हैं carbon monoxide and hydrogen with the help of catalyst. तो ये तो हुआ दोस्तों केमिकल रिएक्शन के बेस में इसका mechanism. अब हम लोग देखते हैं कि इंडस्ट्रियल फील्ड में सिंथेटिक फ्यूल या gasoline का synthesis किस प्रकार से होता है। तो देखिए फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, a mixture of carbon monoxide and hydrogen with excess of hydrogen is passed through the purification chamber, है ना। ये जो प्रोसेस है ये हाइड्रोजन के एक्सेस में होता है क्योंकि हम लोग टू एन प्लस वन हाइड्रोजन का कंसंट्रेशन लेते हैं। नेक्स्ट है इसमें the iron oxide and mixture of iron oxide and sodium carbonate containing chamber removes the sulphur and sulphur compounds, है ना। इसके बाद प्योरीफिकेशन के बाद हम लोग इसे जिस चैम्बर में iron oxide and mixture of iron oxide and sodium carbonate होता है उस चैम्बर में हम लोग इस गैस को भेजते हैं। इससे क्या होता है, जो सल्फर के इम्प्योरिटीज रहते हैं या सल्फर कंपाउंड होता है वो रिमूव हो जाते हैं। तो यहाँ इस डायग्राम की मदद से देखिए, प्योरीफिकेशन के बाद ये जो गैस है ये iron oxide and iron oxide plus sodium carbonate containing ये चैम्बर में जाता है। इससे क्या होता है, जो सल्फर के इम्प्योरिटीज होते हैं यहाँ से निकल जाते हैं। एंड then इसके बाद a mixture after removal of sulphur and its compound are forced to the catalyse chamber. इसके बाद इसे कैटालाइज चैम्बर में भेज दिया जाता है दोस्तों। और यहाँ पर ये कंप्रेसर लगा होता है, इससे जो प्रेशर है उसे मेंटेन किया जाता है और यहाँ पर 150 टू 300 टेम्परेचर इसे दिया जाता है दोस्तों कैटालिस्ट चैम्बर में, और प्रेशर यहाँ से कंप्रेसर से मेंटेन किया जाता है। Then इसके बाद इसे ठंडा किया जाता है।
उसके बाद इसे फंक्शनिंग कॉलम में भेजा जाता है, जिससे ये जो हमारा फ्यूल है या gasoline है ये यहाँ से सेपरेट हो जाता है और जो हैवी ऑयल के साथ ये जो gasoline होता है ये यहाँ नीचे आता है। फिर इसके बाद इसे, अ, हैवी ऑयल से अलग किया जाता है, जो बच जा रहता है gasoline उसको, और यहाँ से इसे सेपरेट कर लिया जाता है हैवी ऑयल से। तो इस तरीके से फ्रेंड fischer tropsch process के थ्रू gasoline का फॉर्मेशन किया जाता है इंडस्ट्रियल फील्ड में। अच्छा, और यहाँ पर एक पॉइंट छूट गया था, देखिएगा। At a temperature of about 150 to 300 degree centigrade, reaction take place to form saturated and unsaturated hydrocarbons. Reaction are exothermic and the product are led to a cooler. ठीक है, तो इस तरीके से फ्रेंड इसमें gasoline का फॉर्मेशन होता है fischer tropsch process में। तो ये था फ्रेंड fischer tropsch synthesis का डिटेल एक्सप्लेनेशन। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में ये वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिएगा दोस्तों, और आपके अपने चैनल RELATECHEMISTRY को ज़रूर से SUBSCRIBE कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।